दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम संजय मग्गू है और मौजूद हैं Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। हरियाणा विधानसभा चुनाव को लेकर इस समय तमाम सरगर्मियां हैं। 5 अक्टूबर को जो हरियाणा विधानसभा चुनाव के लिए मतदान होना है, उसको लेकर जहां कैंडिडेट इस समय पूरे जोर शोर से प्रचार में जुटे हुए हैं, तो वहीं राजनीतिक विश्लेषक या राजनीतिक घटनाओं में रुचि रखने वाले या राजनीति को पास से जानने वाले, पास से देखने समझने वाले ये अनुमान भी लगा रहे हैं कि कहाँ क्या हो रहा है या कहाँ क्या हो सकता है। मैंने आपको अपने पहले वीडियो में बताया कि हरियाणा भारतीय जनता पार्टी के वो 10 बड़े नेता, जिनमें मंत्री हैं, जिनके अंदर विधानसभा के अध्यक्ष हैं, मुख्यमंत्री हैं, उनकी विधानसभाओं में स्थिति क्या है। अब मैं आपको इस वीडियो में बताने चला हूं हरियाणा की 10 विधानसभा ऐसी सीटें जिन पर कांग्रेस के बड़े नेता चुनाव लड़ रहे हैं। ऐसे विधानसभा की 10 सीटें जहां पर कांग्रेस के बड़े 10 चेहरे चुनाव मैदान में हैं और वहां की राजनीतिक हालात क्या बने हुए हैं, वहां का माहौल कैसा है, उन सीटों पर कौन जीत सकता है, किसकी गाड़ी येलो सिग्नल पर रेंग रही है, किसकी गाड़ी पर रेड सिग्नल लग गया है और किसको ग्रीन सिग्नल मिला हुआ है। तो इस वीडियो में मैं आपसे बात करूंगा उन 10 विधानसभा सीटों की जहां पर कांग्रेस के 10 कद्दावर नेता चुनाव मैदान में हैं। सबसे पहले बात कर लें तो गढ़ी किलोई सांपला विधानसभा सीट की। रोहतक लोकसभा की यह सीट है गढ़ी सांपला किलोई। यहां से चुनाव मैदान में है पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा, कांग्रेस के बड़े नेता। कांग्रेस की तरफ से अगर मैं कहूं तो वेटिंग सीएम, यानी कि अगर कांग्रेस को बहुमत मिलता है तो होने वाले मुख्यमंत्री। अगर मैं आपसे गढ़ी किलोई सांपला की जो वस्तु स्थिति है, जो राजनीतिक हालात है वो बताऊं तो भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने जब अपना नामांकन किया तो उन्होंने अपना नामांकन पत्र भरने के दौरान ही कह दिया था कि वो तो पूरे हरियाणा के चुनावी दौरों पर रहेंगे, आप किलोई वाले ही मेरा ध्यान रखना। किलोई से लगातार वो चौथी बार चुनाव मैदान में है, पांचवीं बार चुनाव मैदान में है। 2005 में जब मुख्यमंत्री बने तो उस समय वहां से वो उपचुनाव जीते थे, उपचुनाव लड़ा था। 2009 में विधायक रहे, 2014 में रहे, 2019 में रहे, अब 2024 की तैयारी है। यानी कि 4 बार विधायक वहां से रहे हैं और पांचवीं बार अब चुनाव मैदान में है। गढ़ी सांपला किलोई के इस विधानसभा क्षेत्र में भारतीय जनता पार्टी ने मंजू हुड्डा को मैदान में उतारा है। वो भी अगर मैं ये कहूं कि राजनीति में तो अपने पैर काफ़ी टाइम से आजमा रही हैं, जिला परिषद की चेयरमैन है, उनके पति गैंगस्टर रहे हैं, नाम रहा है उनके पति का।
और अगर मैं मंजू हुड्डा का कहूं तो उनके भी आप कई प्रकार के जो फोटोज़ हैं, फोटोग्राफ्स हैं, वो सोशल मीडिया पर देख सकते हैं, जिसमें उनकी एक्टिविटीज़ सामने आ जाएंगी। कहीं वो मॉडल के रूप में हैं, कहीं वो राजनेता के रूप में हैं, कहीं वो गृहिणी के रूप में हैं। तो भूपेंद्र सिंह हुड्डा का मुकाबला है मंजू हुड्डा से, भारतीय जनता पार्टी की कैंडिडेट। कैंडिडेट तो और भी चुनाव मैदान में है, लेकिन अगर गढ़ी किलोई सांपला को कहें तो यहाँ पर कोई मुकाबले वाली कोई बात नहीं है। भूपेंद्र सिंह हुड्डा की गाड़ी सरपट दौड़ रही है और उनको रोहतक जाने के लिए पूरी तरह ग्रीन सिग्नल है, कहीं कोई येलो रेड कुछ नहीं है। यानी कि भूपेंद्र सिंह हुड्डा चुनाव जीत रहे हैं, उनको ग्रीन सिग्नल है। अगर अगली बात करूं तो फिर हरियाणा का दूसरा छोर, दक्षिण हरियाणा के प्रमुख विधानसभा सीट है होडल, जहां से चुनाव लड़ रहे हैं कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष। कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष चौधरी उदयभान जहां चुनाव मैदान में है। इस होडल विधानसभा सीट से चौधरी उदयभान चार बार विधायक रहे हैं। सात चुनाव उन्होंने लड़े, तीन हारे और चार चुनाव जीते। आठवीं बार वो चुनाव मैदान में है। उन्नीस सौ सत्तासी से लगातार राजनीति कर रहे हैं विधानसभा की। ताऊ देवीलाल की पार्टी से पहले हुआ करते थे, अब वो कांग्रेस से लगातार, अगर कांग्रेस से मैं कहूं तो उनका कांग्रेस से लगातार ये पांचवां चुनाव होगा। और इस चुनाव के अंदर 2024 में पहले जहां वो टिकट मांगने वालों में हुआ करते थे, तो इस चुनाव में वो टिकट बांटने वालों में शामिल थे। होडल में चौधरी उदयभान के सामने भारतीय जनता पार्टी ने जो कैंडिडेट उतारा है वो है हरेंद्र रामरतन, पूर्व विधायक है रामरतन, उनके बेटे हैं। यहां से 2019 में जो विधायक बने थे जगदीश नायर बने थे भारतीय जनता पार्टी के, लेकिन अब की बार बीजेपी ने उनका टिकट काट दिया और चुनाव मैदान में वो नहीं दिखे और चुनाव मैदान में आए बीजेपी से हरेंद्र रामरतन। निर्दलीय प्रत्याशी के तौर पर यह नवीन रोहिला भी हैं। लेकिन अगर मैं आपको चौधरी उदयभान का बताऊं तो उनके लिए भी होडल के अंदर ग्रीन सिग्नल है, उनके लिए भी कोई रोक नहीं है। हालांकि भारतीय जनता पार्टी के लोग नेता दावा करते हैं कि यह मुकाबला होगा, लेकिन हालात ये हैं, वस्तुस्थिति ये है, मैंने होडल का खुद जायज़ा लिया है कई घंटों तक, तो होडल के अंदर आज चौधरी उदयभान की गाड़ी सीधे चंडीगढ़ चलने को तैयार है, उनके लिए ग्रीन सिग्नल है। अगर अगली बात करूं तो फिर नूंह विधानसभा, नूंह विधानसभा से आफ्ताब अहमद चुनाव लड़ रहे हैं, कांग्रेस के बड़े नेता हैं। इसके साथ साथ वो कांग्रेस के विधायक दल के उपनेता भी हैं। 2019 में भी विधायक थे आफ्ताब अहमद और अब 2024 में वो विधानसभा चुनाव लड़ने के लिए कांग्रेस की तरफ से मैदान में हैं। अगर आफ्ताब अहमद की बात करूं तो आफ्ताब अहमद को भी पूरी तरह से ग्रीन सिग्नल है। उनके सामने भारतीय जनता पार्टी ने संजय सिंह को मैदान में उतारा है। संजय सिंह पिछले सदन में 2019 में चुनाव जीते थे सोहना से। सोहना से अब की बार उनका टिकट काट करके उनको नूंह भेजा गया। संजय सिंह का जो अपना पैतृक गांव है उजीना, वो नूंह विधानसभा में आता है।
और नूह में जो कैंडिडेट थे चौधरी जाकिर हुसैन 2019 में भारतीय जनता पार्टी के, इस चुनाव में जाकिर हुसैन को टिकट मिला नहीं। जाकिर हुसैन के बेटे पहुंच गए इंडियन नेशनल लोकदल में, वो इनेलो से चुनाव लड़ रहे हैं। यानी कि पिताजी इनेलो, पिताजी भाजपा में हैं और बेटा जी इनेलो का टिकट ले आए हैं, लेकिन आफ्ताब अहमद को पूरी तरह से हरी झंडी है, ग्रीन सिग्नल है, उनकी गाड़ी नूह से सटासट चंडीगढ़ जोड़ेगी। अगर अगली विधानसभा की बात करूं तो फिर अगली विधानसभा आ जाती है उचाना। उचाना से चुनाव लड़ रहे हैं चौधरी बृजेंद्र सिंह। सेवानिवृत्त या वीआरएस लिया था उन्होंने नौकरी से, आईएएस अधिकारी थे। चौधरी वीरेंद्र सिंह डूमर खां के बेटे हैं। उचाना से विधानसभा चुनाव में वो पहली बार मैदान में है। 2019 का चुनाव उन्होंने लोकसभा का लड़ा था, भारतीय जनता पार्टी के टिकट पर पहला चुनाव सांसद बन गए थे। 2024 के लोकसभा चुनाव से पहले भाजपा छोड़ी, कांग्रेस में आए, कांग्रेस ने टिकट दिया नहीं, अब उनको विधानसभा का टिकट मिला है। बृजेंद्र सिंह के सामने जो हैं वो चुनाव मैदान में उनके पिता के हमनाम है वीरेंद्र सिंह घोघड़िया, वो निर्दलीय तौर पर चुनाव मैदान में है। दुष्यंत चौटाला भी यहाँ चुनाव लड़ रहे हैं, फॉर्मर डिप्टी चीफ मिनिस्टर, और इसके साथ साथ यहाँ पर भाजपा के कैंडिडेट हैं देवेंद्र अत्री। लेकिन चुनावी मुकाबला माना जा रहा है वीरेंद्र घोघड़िया और चौधरी बृजेंद्र सिंह में। वहां की जो राजनीतिक हवाएं फिजाएं संकेत दे रही हैं वो भी चौधरी बृजेंद्र सिंह को, यानी कि चौधरी वीरेंद्र सिंह के लाडले को, बृजेंद्र सिंह को चंडीगढ़ भेजने के लिए हरी झंडी दे रहे हैं, यानी कि बृजेंद्र सिंह के लिए भी ग्रीन सिग्नल है। अगर अगली बात करूं तो फिर जुलाना, जुलाना विधानसभा हॉट भी है। जुलाना से विनेश फोगाट चुनाव मैदान में है कांग्रेस की तरफ से। विनेश फोगाट को कांग्रेस ने चुनाव मैदान में उतारा है, तो उनके सामने आम आदमी पार्टी भी एक डब्ल्यू डब्ल्यू ई की रेसलर को लेकर के आई है। भारतीय जनता पार्टी के भी यहाँ पर जो चुनाव मैदान में हैं वो पायलट हैं, बघेल साहब हैं, यानी कि यहाँ पर ज़्यादातर सेलिब्रिटी चुनाव मैदान में है। अगर मैं आपसे बात करूं जुलाना की, तो जुलाना से 2019 की अगर बात करूं तो यहाँ से अमनदीप ढांडा चुनाव जीते थे जननायक जनता पार्टी से, वो इस चुनाव में भी मैदान में है। लेकिन चुनावी जो मुकाबला है वो चुनावी मुकाबले में भाजपा और कांग्रेस के कैंडिडेट हैं विनेश फोगाट यहाँ पर अच्छी स्थिति में है, विनेश फोगाट यहाँ पर चुनाव जीतने वाली स्थिति में है। अगर वहाँ के राजनीतिक हालात देखें तो फिर विनेश फोगाट का भी चंडीगढ़ जाना तय है। जुलाना से उनकी जीत भी कंफर्म लगती है और उनको भी ग्रीन सिग्नल है। अगर अगली बात करें तो फिर बेरी आ जाएगी। बेरी से यहाँ पर चुनाव लड़ रहे हैं छठी बार एमएलए बनने के लिए रघुवीर सिंह कादियान। उन्नीस सौ सत्तासी में चौधरी देवीलाल के सानिध्य में राजनीति शुरू हुई थी रघुवीर सिंह कादियान की। उसके बाद में वो चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा के परिवार के भी उतने ही नज़दीक रहे जितने कभी चौधरी देवीलाल के नज़दीक थे।
हुड्डा साहब के साथ रहते हुए अब वो चौथी बार कांग्रेस से चुनाव मैदान में है और इस चुनाव के लिए यानी कि रघुवीर सिंह कादियान जो इस चुनाव को लड़ने के लिए, चुनाव को जीतने के लिए पूरी शिद्दत से जुटे हुए हैं, विधानसभा के अध्यक्ष भी रहे हैं। और रघुवीर सिंह कादियान के बारे में ये कहा जा रहा है कि उनकी सीट पर उन्हें कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर जो भाजपा के जो कैंडिडेट चुनाव मैदान में हैं या जो अन्य पार्टियों के हैं, उनका कोई विशेष मुकाबला भी नज़र नहीं आ रहा। तो बेरी की सीट से रघुवीर सिंह कादियान के लिए ग्रीन सिग्नल है। अगर अगली बात करूं तो रेवाड़ी, रेवाड़ी विधानसभा से चिरंजीव राव चुनाव मैदान में हैं कांग्रेस की तरफ से। लालू यादव के दामाद हैं और कैप्टन अजय यादव के बेटे। कप्तान अजय यादव छह बार विधायक रहे हैं। अब कप्तान यादव ने चुनावी राजनीति से खुद को अलग किया तो बेटे चुनाव मैदान में आ रहे हैं। 2019 में नज़दीकी मुकाबले में जीते थे, लेकिन 2024 के लिए चिरंजीव राव के लिए कहा जा रहा है कंफर्ट कंडीशन में है। यहां से लक्ष्मण यादव को टिकट दिया है भारतीय जनता पार्टी ने, जो पहले विधायक थे अटेली से, उनको यहां भेजा गया। तो इनकी जो कंडीशन है चिरंजीव राव की, यहां पर सतीश भी चुनाव लड़ रहे हैं, सतीश खोला आम आदमी पार्टी से, और भी कई कैंडिडेट हैं, निर्दलीय प्रत्याशी भी हैं। लेकिन यहां पर बताया जा रहा है कि चिरंजीव राव बड़े कंफर्ट कंडीशन में हैं और बड़े आराम से चुनाव जीत जाएंगे, इसलिए चिरंजीव राव के लिए भी यहां पर ग्रीन सिग्नल है। अगर अगली बात करें तो फिर कुरुक्षेत्र लोकसभा की विधानसभा सीट है थानेसर। थानेसर से लगातार दो बार विधायक है सुभाष सुधा, भारतीय जनता पार्टी के कैंडिडेट। इस समय हरियाणा सरकार में वजीर भी हैं। 2014 में भी उनको टिकट मिला था, चुनाव जीत गए थे। 2019 में भी उनको टिकट मिला, भाजपा का, चुनाव जीत गए। लेकिन 2019 का जो मार्जिन था वो लगभग 600-700 वोट का रह गया सिर्फ। इस चुनाव में 10 साल की एंटी इनकम्बेंसी भी और अशोक अरोड़ा के प्रति 10 साल का लोगों का सहानुभूति। अशोक अरोड़ा इंडियन नेशनल लोकदल में रहा करते थे, प्रदेश अध्यक्ष थे, हरियाणा विधानसभा के अध्यक्ष भी रहे, हरियाणा के परिवहन मंत्री भी रहे। और पिछले चुनाव से पहले यानी कि 2019 के चुनाव से पहले उन्होंने इनेलो को छोड़ करके कांग्रेस का दामन थाम लिया था। कांग्रेस ने उनको अब की बार फिर टिकट दिया है, चुनाव मैदान में है और अशोक अरोड़ा के लिए भी ग्रीन सिग्नल है, यानी कि अशोक अरोड़ा थानेसर से चुनाव जीतने जा रहे हैं। सुभाष सुधा की स्थिति टाइट है। अगर अगले विधानसभा की बात करें तो वो फिर बात करेंगे दक्षिण हरियाणा की प्रमुख विधानसभा सीट पलवल। भूपेंद्र सिंह हुड्डा के समधी यहां पर चुनाव मैदान में है करण सिंह दलाल। करण सिंह दलाल पलवल से पांच बार विधायक रहे हैं। उन्नीस सौ इक्यानवे से राजनीति में है। उन्नीस सौ इक्यानवे और छियानवे में हरियाणा विकास पार्टी के टिकट पर चुनाव लड़े थे, दोनों बार चुनाव जीते। 2000 के चुनाव से पहले भारतीय जनता पार्टी में थे, लेकिन भाजपा और इनेलो का समझौता हुआ, भाजपा के समझौते में सीट मिली नहीं तो फिर रिपब्लिकन पार्टी ऑफ इंडिया से चुनाव लड़े, चुनाव जीते तीसरा। 2005 से लगातार कांग्रेस में है।
2005 में कांग्रेस से चुनाव लड़े, कांग्रेस से चुनाव जीते, चौथी बार एमएलए बने। 2009 में कांग्रेस से फिर कैंडिडेट थे, लेकिन चुनाव हार गए। चुनाव सुभाष चौधरी ने हरा दिया उनको, पांचवां चुनाव हार गए। 2014 में फिर चुनाव मैदान में आए और वो चुनाव उनका छठा था। छठे चुनाव में उनको भारतीय जनता पार्टी के कैंडिडेट दीपक मंगला से सामना करना पड़ा और उस चुनाव में यानी कि 2014 में करण सिंह दलाल चुनाव जीत गए। 2019 का चुनाव फिर से एक बार करण सिंह दलाल कांग्रेस के कैंडिडेट और दीपक मंगला भाजपा प्रत्याशी आमने सामने हुए। 2019 का चुनाव करण सिंह दलाल हार गए। 2024 में करण सिंह दलाल सातवीं बार चुनाव मैदान में है। 2024 के चुनाव के लिए करण सिंह दलाल का जो सामना होना है वो सामने गौरव गौतम है, भारतीय जनता पार्टी के कैंडिडेट। करण सिंह दलाल 2024 का जो हाल ही का लोकसभा चुनाव हुआ था, इसमें लोकसभा का टिकट भी चाह रहे थे, टिकट मिला नहीं था, लेकिन टिकट ना मिलने के बाद करण सिंह दलाल कुछ नाराज, कुछ खुश होते हुए, कुछ मनते हुए, कुछ रूठते हुए कांग्रेस में ही जमे रहे। अब उनको कांग्रेस ने टिकट दिया है और अगर मैं आपको बताऊं तो करण सिंह दलाल के लिए भी पलवल में सिग्नल ग्रीन है, हरी झंडी है उनके लिए भी, वो आराम से चुनाव जीतने की कंफर्ट कंडीशन में है। यानी कि जो पलवल का मुकाबला है करण सिंह दलाल और गौरव गौतम का, उसमें करण सिंह दलाल आगे दिखाई दे रहे हैं। गाड़ी उनकी पलवल से चंडीगढ़ पहुंच सकती है। अगर अगली विधानसभा की बात करूं, जो मैंने 10 सीटों की आपसे बात करनी थी, तो दसवीं विधानसभा सीट है झज्जर। झज्जर से गीता भुक्कल चुनाव मैदान में है। गीता भुक्कल पिछली बार भी एमएलए थी, 2014 में भी एमएलए थी, 2019 में भी एमएलए बनी और 2024 में भी गीता भुक्कल एमएलए बनने जा रही हैं। गीता भुक्कल के लिए भी झज्जर में हरी झंडी है, ग्रीन सिग्नल है और वो भी आराम से झज्जर से चंडीगढ़ पहुंच जाएंगी। तो ये वो 10 विधानसभा की सीटें जहां पर कांग्रेस के 10 धुरंधर या 10 कांग्रेस के बड़े नेता चुनाव मैदान में हैं। और इन 10 के 10 बड़े नेता जो मैंने आपको नाम गिनाए, हुड्डा, भूपेंद्र सिंह हुड्डा किलोई सांपला से, चौधरी उदयभान होडल से, करण सिंह दलाल पलवल से, गीता भुक्कल झज्जर से, बेरी से रघुवीर कादियान, जुलाना से विनेश फोगाट, उचाना से बृजेंद्र सिंह, रेवाड़ी से चिरंजीव राव, नूंह से आफ्ताब अहमद और थानेसर से अशोक अरोड़ा। इन सभी 10 बड़े नामों को ग्रीन सिग्नल है, यानी कि सभी चुनाव जीतने की स्थिति में है। आप हमारी बात से कितने सहमत हैं कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो जरूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।